हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं अपने YouTube video में End screen kaise lagaye, end screen कब और कहां पर लगाना चाहिए और किस तरीके से लगाते हैं, आपको इस वीडियो में सब कुछ सीखने को मिलेगा। और इतना आसान तरीका से सीखने को मिलेगा कि आप वीडियो को देखने के बाद में मुस्कुराते हुए जाओगे। तो चलो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो Anshu sky चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है और वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है studio dot youtube dot com. इस तरीके से लिखना है, मिलाकर लिखना है, स्पेस नहीं देना है, नहीं तो आप किसी दूसरी साइट पर चले जाओगे। और इतना लिखने के बाद में आपको सर्च कर देना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपके चैनल का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको डेस्कटॉप साइट लगा लेना है। आपका कंप्यूटर की तरह ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर जूम कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको वीडियो का एक आइकन दिख रहा होगा। आपको इस वीडियो वाले आइकन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपके चैनल की वीडियो शो हो जाएंगी। आप जिस भी वीडियो को End screen में लगाना चाहते हो उस वीडियो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं इस वीडियो पर End screen लगाना चाहता हूँ तो फ्रेंड्स हम इस वीडियो के थंबनेल पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। मैं थोड़ा सा यहाँ पर जूम आउट कर लेता हूँ। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे आपको राइट साइड में एक End screen का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहीं से End screen लगाना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जल्दबाजी नहीं करना है, सबसे कठिन सब्जेक्ट यहीं पर है। पर मैं आपको फ्रेंड्स बहुत ही आसान तरीके से और प्यार के साथ समझाऊंगा, इसी वजह से हमारा चैनल जाना जाता है। तो सबसे पहले हम एलिमेंट्स को समझ लेते हैं, एलिमेंट्स क्या होता है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ एलिमेंट्स दिए गए हैं, आप इनमें से भी यूज कर सकते हो, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यहाँ से एलिमेंट्स को यूज करें। आपको इस एलिमेंट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको वीडियो पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको चूज स्पेसिफिक वीडियो पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिस वीडियो को आप End screen में लगाना चाहते हो। तो फ्रेंड्स हम यहाँ पर इस वीडियो को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे कि हमारी वीडियो End screen में आ चुकी है। इसको आप ऊपर नीचे लेफ्ट राइट कहीं भी सेट कर सकते हो। मैं इसको यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। अब आपको इस तरह का सब्सक्राइबर लोगो लगाना है तो कैसे लगाओगे ये भी सीख लो। आपको फिर से एलिमेंट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सब्सक्राइबर का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपका सब्सक्राइबर लोगो आ जाएगा। इसको भी आप कहीं भी सेट कर सकते हो। आपका काम फ्रेंड्स कंप्लीट हो चुका है। एक बात और फटाफट समझ लो, अगर आपको दो वीडियो लगाना है जिस तरीके से आपने ये वाली वीडियो लगाई थी उसी तरह से एलिमेंट से जाकर एक और वीडियो लगा लेना है और यहाँ से सेव कर देना है। आपकी End screen लग जाएगी। आप दूसरे फ़ोन में चेक भी कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स वीडियो ने आपकी हेल्प की हो तो फ्रेंड्स एक लाइक ज़रूर करना। इस तरह की और नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक्स।